इसी प्रकार हमने लेंस निर्माता का सूत्र भी देखा। ये भी हमने उत्तल और अवतल दोनों लेंस के लिए देखा था। आभासी प्रतिबिंब और वास्तविक प्रतिबिंब दोनों ही स्थिति में देखा था। ये सभी परिस्थिति में इस लेंस निर्माता का सूत्र का रूप भी नहीं बदला और ये सभी परिस्थितियों में इसी प्रकार ही आ रहा था, जैसे कि one upon F equal to mu minus one bracket के अंदर one upon R one minus one upon R two. तो अब ये देखते हैं कि ये लेंस निर्माता का सूत्र चाहे उत्तल हो अवतल हो, चाहे आभासी हो चाहे वास्तविक प्रतिबिंब हो, इस पर नहीं निर्भर कर रहा। तो ये किन किन कारकों पे निर्भर करता है? तो जैसा कि हमको सूत्र से समझ में आ रहा है, सबसे पहले तो किसी भी लेंस की जो फोकस दूरी होती है वो निर्भर करती है लेंस के पदार्थ पर, यानी कि उसके अपवर्तनांक पर। यहाँ पर हम सूत्र अनुसार देखें, यदि R1 और R2 नियत है, यानी कि उस लेंस की वक्रता त्रिज्या यदि नियत है, उस कंडीशन में वन अपॉन एफ समानुपाती हो जाएगा म्यू माइनस वन के, और हम ये कह सकते हैं कि एफ समानुपाती होगा one upon mu minus one के, या फिर हम कह सकते हैं कि फोकस दूरी और अपवर्तनांक का संबंध व्युत्क्रमानुपाती होता है। इसका मतलब ये है कि यदि अपवर्तनांक अधिक होगा तो उसके लिए फोकस दूरी कम होगी और अपवर्तनांक कम होगा तो उसके लिए फोकस दूरी अधिक होगी। और कॉम्पिटिटिव एग्जाम में या फिर बोर्ड एग्जाम में कुछ तथ्यात्मक प्रश्न भी पूछे जाते हैं जो दो नंबर के या एक नंबर के होते हैं, तो उन प्रश्नों में आप ज़रूर इस टाइप के प्रश्न देखेंगे जो कि इस प्रकार लेंस की फोकस दूरी की निर्भरता पर आधारित होंगे। पर ये क्वेश्चन डायरेक्ट नहीं पूछा जाता, बल्कि क्वेश्चन घुमा फिरा के पूछा जाता है। जैसे कि हम जानते हैं हमारे पास दो प्रकार के कांच होते हैं, एक क्राउन कांच और दूसरा फ्लिंट कांच। तो यदि क्राउन कांच और फ्लिंट कांच के अपवर्तनांक की तुलना करें तो क्राउन कांच का अपवर्तनांक कम होता है और फ्लिंट कांच का अपवर्तनांक अधिक होता है। तो यदि इन दो अलग-अलग पदार्थों का हम, अ, दो लेंस बनाएं, सेम लेंस बना रहे हैं जिनकी वक्रता त्रिज्याएं दोनों पृष्ठों की समान हो, सब चीज़ समान हो, परिस्थिति पूरी सेम है, पर दो अलग-अलग कांच के बने हुए ये, अ, समान लेंस है, चाहे उत्तल लेंस बने चाहे अवतल लेंस बने, तो उन दोनों ही कंडीशन में यदि हम क्राउन कांच को देखें उसका अपवर्तनांक कम है, इसलिए उससे तैयार हुए लेंस की फोकस दूरी अधिक होगी, और फ्लिंट कांच जिसका अपवर्तनांक अधिक है उससे तैयार हुए लेंस की फोकस दूरी कम होगी।
इसी प्रकार जो फोकस दूरी है लेंस की, वो निर्भर हो, निर्भर करती है प्रयुक्त प्रकाश के रंग पर। अभी हम देख रहे होंगे कि या इस फॉर्मूले में कहीं रंग तो नहीं दिख रहा है, लेकिन हम ये जानते हैं अलग-अलग रंगों के लिए भी पदार्थ का अपवर्तनांक अलग-अलग होता है। जैसे कि हम जानते हैं बैंगनी रंग के लिए अपवर्तनांक अधिक होता है और लाल रंग के लिए अपवर्तनांक कम होता है। मान लीजिए बैंगनी रंग के अपवर्तनांक को हम म्यू वी से दर्शा रहे हैं और लाल रंग का म्यू आर से। तो बैंगनी रंग के लिए ये जो फॉर्मूला होगा लेंस निर्माता का, वो किस प्रकार लिखा जाएगा? One upon F V equal to mu V minus one, bracket के अंदर one upon R one minus one upon R two. और सेम वक्रता त्रिज्या वाले लेंस के लिए अगर हम बात करें तो लाल रंग के लिए ये फॉर्मूला कैसे लिखा जाएगा? One upon F R equal to mu R minus one, bracket के अंदर one upon R one minus one upon R two. एक वायलेट के लिए था, एक रेड के लिए। इन दोनों की तुलना करनी है। तुलना करने के लिए हम समीकरण एक को समीकरण दो से भाग दे देते हैं, तो हमें क्या मिलेगा? One upon F V upon one upon F R. दाएं पक्ष को दाएं से भाग देंगे, बाएं पक्ष को बाएं से भाग देंगे, तो यहाँ राइट साइड में हमें मिलेगा mu V minus one upon mu R minus one. यहाँ से one upon R one minus one upon R two ऊपर और नीचे न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से कैंसिल हो जाएगा। तो इस प्रकार यदि हम इसको आगे सरल करें तो हमें मिलेगा F R upon F V equal to mu V minus one upon mu R minus one. और यहाँ से हम यदि देखें तो ये जो फोकस दूरी है वो डिपेंड कर रहा है अपवर्तनांक पर। तो यहाँ पर अगर म्यू वी बैंगनी रंग का अपवर्तनांक वो लाल रंग के अपवर्तनांक से अधिक होता है तो उस कंडीशन में हम क्या देख रहे हैं कि एफ आर का मान एफ वी के मान से अधिक होगा। अगर राइट साइड में ऊपर की राशि अधिक है तो लेफ्ट साइड में भी ऊपर की राशि अधिक होगी। तो यहाँ पर एफ आर का मान एफ वी के मान से अधिक होगा, यानी कि लाल रंग की फोकस दूरी अधिक होती है और बैंगनी रंग की फोकस दूरी कम होती है। मतलब यदि श्वेत प्रकाश को लेंस से गुजारा जाता है तो श्वेत प्रकाश अपवर्तन के पश्चात हम जानते हैं कि सात रंगों में बट जाता है, और जब सात रंगों में बटेगा तो ये बैगनी रंग जो है वो पहले फोकस होगा और लाल रंग उससे अधिक दूरी पे फोकस होगा। मतलब वहाँ पर हमको कुछ ही दूरी पे, बहुत ही कम डिस्टेंस होता है ये, ऐसा नहीं कि लाल की बहुत अधिक होगी और बैंगनी की बहुत कम होगी फोकस दूरी, ऐसा नहीं, ये डिस्टेंस बहुत ही कम रहता है। और एक्चुअली ये लेंस का एक प्रकार का त्रुटि भी माना जाता है, जिससे कि हम ये देख सकते हैं कि जो सफ़ेद प्रकाश या श्वेत प्रकाश आ रहा है, यानी कि एक श्वेत प्रकाश का जो प्रतिबिंब बन रहा है वो रंगीन बन रहा है। मतलब ये बैंगनी से लेकर लाल रंग तक के सारे रंगों के, मतलब विबग्योर की आ, मतलब श्रेणी में violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red, इस प्रकार सात रंग के इमेज वहाँ पर बन जाएंगे, यानी कि एक रंगीन इमेज तैयार हो जाएगा। ये लेंस की त्रुटि कहलाती है। ये इसलिए होता है क्योंकि सभी रंगों के लिए फोकस दूरी का मान अलग-अलग होता है। इसी में यदि हम आगे देखें तो किसी भी लेंस की फोकस दूरी वो निर्भर करती है कि आपने लेंस को किस माध्यम में रखा। अभी हम लेंस का अध्ययन कर रहे थे तो हमने लेंस को वायु में रखा था। वायु एक विरल माध्यम है, मतलब लेंस के दोनों ओर वायु मौजूद था। लेकिन मान लीजिए कभी परिस्थिति चेंज हो जाए और हम लेंस को किसी द्रव में डुबो दिए हैं, किसी लिक्विड के अंदर डाल दिए हैं, चाहे वो जल हो या कोई तेल हो, उस कंडीशन में इस लेंस के दोनों ओर का माध्यम चेंज हो जाएगा, या तो पानी आ जाएगा या फिर वहाँ पे चारों तरफ तेल आ जाएगा। उस कंडीशन पे भी इस लेंस की फोकस दूरी पर प्रभाव पड़ता है। अब देखते हैं कि इस पे क्या प्रभाव पड़ता है। पहले तो हम इसके गणितीय रूप से व्याख्या कर लेते हैं, लेकिन जैसा कि मैंने बताया कि बोर्ड एग्जाम में तथ्यात्मक प्रश्न जो आते हैं इसी टॉपिक से रिलेटेड आते हैं, पर वो घुमा फिरा के पूछे जाते हैं, डायरेक्ट नहीं पूछा जाता है किन किन कारकों पे निर्भर करता है। तो यहाँ पर इस प्रकार जैसे क्वेश्चन आता है कि लेंस को किसी द्रव में डुबाने पर उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा, तो उसको समझने के लिए हम पहले तो इस लेंस को द्रव में डुबा देते हैं। इसलिए यदि मैं एयर के लिए, वायु के लिए जब इस लेंस निर्माता का सूत्र लिखूंगी तो इस प्रकार होगा, one upon F A, A for air यानी कि वायु के लिए, बराबर A mu G minus one bracket के अंदर one upon R one minus one upon R two. इसको दे देते हैं पहला समीकरण। माना कि इस लेंस को एक द्रव में डुबाया जा रहा है, उस द्रव को हम लोग एल से दर्शा रहे हैं यानी कि लिक्विड, इसके लिए हमने स्मॉल लेटर में एल लिख दिया। अब पहले जब लेंस के चारों तरफ वायु था तब हम उस कांच के बने लेंस का अपवर्तनांक ज्ञात कर रहे थे वायु की तुलना में। तब हम वहाँ पे अपवर्तनांक कैसे लिखेंगे, ए म्यू जी, यानी कि कांच का अपवर्तनांक वायु की तुलना में। लेकिन अब जब इस लेंस को द्रव में डुबो दिया जाएगा तो यहाँ पर हम कांच का अपवर्तनांक निकालेंगे उस लिक्विड की तुलना में, उस द्रव की तुलना में। तब हम यहाँ पर लिखेंगे एल म्यू जी। यदि इस लेंस को डुबा दिया गया लिक्विड में तो ये फॉर्मूला बन जाएगा one upon F L equal to L mu G, मतलब अब कांच का अपवर्तनांक लिक्विड की तुलना में माइनस वन ब्रैकेट के अंदर one upon R one minus one upon R two. इसको दे देते हैं समीकरण दो। अब इनको दोनों को तुलना करने के लिए हम समीकरण एक को समीकरण दो से भाग दे देते हैं। भाग देने पर हमें क्या मिलेगा, one upon F A upon one upon F L equal to A mu G minus one bracket के अंदर one upon R one minus one upon R two, नीचे मिलेगा अपॉन में L mu G minus one bracket के अंदर one upon R one minus one upon R two. यहाँ से one upon R one minus one upon R two numerator denominator से कैंसिल हो जाएगा और हमें मिलेगा F L upon F A equal to A mu G minus one upon L mu G minus one. और जब हम कांच का अपवर्तनांक निकाल रहे हैं लिक्विड की तुलना में, यानी कि एल म्यू जी, तो हम क्या निकाल रहे हैं वहाँ पर वास्तविकता में? हम कांच का निरपेक्ष अपवर्तनांक और लिक्विड के निरपेक्ष अपवर्तनांक के अनुपात को ज्ञात कर रहे हैं। इसका मतलब एल म्यू जी बराबर होगा A mu G upon A mu L, यानी कि कांच का निरपेक्ष अपवर्तनांक अपॉन लिक्विड का निरपेक्ष अपवर्तनांक। इस मान को अब इस फॉर्मूले में रखते हैं तो हमें मिलेगा F L upon F A equal to A mu G minus one upon A mu G upon A mu L minus one. अब नीचे एलसीएम ले लेते हैं। एलसीएम लेके सरल करने पर हमें क्या मिलेगा? F L upon F A equal to A mu G minus one upon A mu G minus A mu L upon A mu L. यहाँ पे ए म्यू एल एलसीएम लिया हमने। अब ये ए म्यू एल ऊपर न्यूमरेटर में चला जाएगा तो हमें मिलेगा F L upon F A equal to A mu L bracket के अंदर A mu G minus one upon A mu G minus A mu L. अब इस समीकरण को हम ध्यान से देखें तो जो लिक्विड का अपवर्तनांक होता है वायु की तुलना में, इसका मान सदैव एक से अधिक होता है, तो हम लिख A mu L greater than one. अब यदि हम राइट हैंड साइड देखें तो ये ए म्यू एल का मान सदैव एक से अधिक होगा, तो यहाँ पे न्यूमरेटर सदैव ही डिनोमिनेटर से अधिक होगा। जब राइट साइड में हम देख रहे हैं न्यूमरेटर का मान डिनोमिनेटर से अधिक होगा तो लेफ्ट साइड है, लेफ्ट हैंड साइड में भी सेम स्थिति होगी, तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं F L is greater than F A, यानी कि लिक्विड में फोकस दूरी वायु की फोकस दूरी से अधिक होगी। यानी कि किसी भी लेंस को, चाहे वो उत्तल हो या अवतल हो, उसे लिक्विड में डुबाने पर उसकी फोकस दूरी सदैव ही बढ़ जाती है। फोकस दूरी तो सदैव ही बढ़ गई, क्या लेंस को डुबाने पर लेंस की प्रकृति पे भी परिवर्तन होता है?
लेंस का व्यवहार चेंज हो जाता है। इसको समझने के लिए हम आगे फिर से तीन स्थिति देखते हैं, क्योंकि अभी तक हमने इस बात की चर्चा नहीं की कि जिस लिक्विड में, जिस द्रव में इस लेंस को डुबोया जा रहा है उसका अपवर्तनांक क्या है। तो उसके अपवर्तनांक के आधार पर इस लेंस की प्रकृति में भी परिवर्तन हो जाता है। यदि हम पहली स्थिति देखें कि जिस द्रव में आ, इस लेंस को डुबाया गया है उसका अपवर्तनांक यदि लेंस के पदार्थ के अपवर्तनांक से कम है, यानी कि A mu G greater than होगा ए म्यू एल के, तो समीकरण को यदि हम देखें तो यहाँ पर अगर कांच का अपवर्तनांक द्रव के अपवर्तनांक से अधिक होगा तो डिनोमिनेटर में ये पोर्शन धनात्मक हमको मिलेगा। यानी कि हम देखें लेफ्ट हैंड साइड में तो F L upon F A, यानी कि लिक्विड में फोकस दूरी और वायु में फोकस दूरी का जो अनुपात है वो कैसा मिल रहा है, धनात्मक। अगर ये अनुपात धनात्मक मिल रहा है तो इससे हम क्या निष्कर्ष निकालेंगे? इससे ये साबित होता है कि जो लेंस की प्रकृति है वो सेम रहती है। मतलब यदि उत्तल लेंस को अपने से कम अपवर्तनांक वाले किसी द्रव में डुबाया जाता है तो वो उत्तल लेंस की तरह कार्य करता है। यदि अवतल लेंस को अपने पदार्थ के अपवर्तनांक से कम अपवर्तनांक वाले द्रव में डुबाया जाता है तो वो अवतल की तरह ही कार्य करता है। फर्क किस पे पड़ता है? उसकी फोकस दूरी पे। यानी कि फोकस दूरी तो बढ़ जाती है पर लेंस की प्रकृति नहीं बदलती। उत्तल लेंस उत्तल की तरह कार्य करता है और अवतल लेंस अवतल की तरह ही कार्य करेगा। पर सिचुएशन बदल जाए, मतलब अब हमने लेंस को एक ऐसे द्रव में डाला है, ऐसे द्रव में डुबोया है जिसका अपवर्तनांक लेंस के पदार्थ के अपवर्तनांक से अधिक है। उस कंडीशन में क्या होगा, यहाँ पर हम देखें तो ए म्यू जी का मान अभी कम है ए म्यू एल की तुलना में। तो इस समीकरण से स्पष्ट होता है कि F L upon F A का मान ऋणात्मक हो जाएगा, क्योंकि यह माइनस साइन है तो ये क्वांटिटी बड़ी है तो ये आंसर हमको किसमें मिलेगा, ऋणात्मक। और ऋणात्मक साइन हमेशा विपरीत चीज़ का घोतक होता है, यानी कि यहाँ पर जो लेंस होगी उसकी प्रकृति बदल जाएगी। यानी अवतल लेंस को अपने से ज़्यादा अपवर्तनांक वाले लिक्विड में डुबाया जाता है तो अवतल लेंस कार्य करता है उत्तल लेंस की तरह और उत्तल लेंस कार्य करेगा अवतल लेंस की तरह।
और उसकी फोकस दूरी पे क्या प्रभाव पड़ेगा? फोकस दूरी तो नो डाउट हर केस में बढ़ ही जाती है और इस कंडीशन में लेंस की प्रकृति टोटल अपोजिट हो जाएगी। उत्तल लेंस अवतल की तरह कार्य करेगा और अवतल लेंस उत्तल की तरह कार्य करेगा। लेकिन मान लीजिए हमने लेंस को एक ऐसे द्रव में डुबाया है जिसका अपवर्तनांक उस लेंस के पदार्थ के अपवर्तनांक के बराबर हो, यानी कि हम देख रहे हैं ए म्यू जी बराबर ए म्यू एल हो। उस कंडीशन में यदि इस सूत्र से हम देखें तो F L upon F A मिलेगा वन अपॉन ज़ीरो के, और वन अपॉन ज़ीरो मतलब होता है इन्फिनिटी। कुल मिला के हम बोल सकते हैं एफ एल बराबर हो जाएगा इन्फिनिटी, यानी कि द्रव में इस लेंस की फोकस दूरी अनंत हो जाएगी। फोकस दूरी अनंत होने का क्या मतलब है? फोकस दूरी अनंत हो रही है, इसका मतलब इस लेंस के जो वक्रीय पृष्ठ है वो वक्री की तरह ना होकर दो समतल पृष्ठ की तरह कार्य करेंगे। मतलब अब ये लेंस नहीं रह जाएगा बल्कि सामान्य कांच का टुकड़ा बन जाएगा, जैसे कि ग्लास स्लैब होता है जिसके दोनों ही आमने सामने के पृष्ठ एक दूसरे के समांतर होते हैं। तो यहाँ पर भी ये बिल्कुल एक कांच के टुकड़े की तरह यानी कि एक सामान्य कांच की तरह कार्य करेगा। जब एक सामान्य कांच के टुकड़े की तरह कार्य करेगा उस कंडीशन में ये जो डुबाया गया लेंस है द्रव के अंदर वो हमको दिखाई नहीं देगा। तो इस प्रकार अगर एग्ज़ाम में कुछ इस तरीके के तथ्यात्मक प्रश्न आते हैं तो उम्मीद करूंगी कि आप इन सारे क्वेश्चंस के आंसर आसानी से दे पाएंगे। अब ये जो नेक्स्ट कारण है, आ, ये लेंस की फोकस दूरी वो निर्भर करती है वक्रता और त्रिज्या पर। यहाँ पर हम देख रहे हैं फॉर्मूले में आर वन और are to है, मतलब ये डिपेंड करते हैं वक्रता त्रिज्या पर। हमने फॉर्मूला लिखा है one upon F equal to mu minus one bracket के अंदर one upon R one minus one upon R two. अब यदि हम अलग-अलग वैरायटी का लेंस लेते हैं, जैसे कि सबसे पहले हम उभयोत्तल लेंस लेते हैं यानी कि बाई कॉन्वेक्स लेंस, इसके दोनों ही पृष्ठ कॉन्वेक्स हैं। अगर हम इसका चित्र देखें, ये दो पृष्ठ हैं। अगर पहले पृष्ठ की त्रिज्या आर वन है तो ये आर वन, हम जानते हैं कि लेंस के लेफ्ट साइड में हम वस्तु को रखते हैं और उसकी दिशा में ही हम अगर नाप रहे हैं दूरी को प्रकाशिक केंद्र से तो वो धनात्मक होगी, यानी कि इस पृष्ठ के लिए आर वन धनात्मक होगा और are to यानी कि दूसरे पृष्ठ की त्रिज्या है वो ऋणात्मक होगी। अब ये मान इस फॉर्मूले में रखने पर हमें क्या मिलेगा, one upon F equal to mu minus one bracket के अंदर one upon R one minus one upon minus R two, और ये माइनस और माइनस मिलके हो जाएंगे प्लस, तो अब ये फॉर्मूला बन जाएगा one upon F equal to mu minus one bracket के अंदर one upon R one plus one upon R two.
इसी प्रकार अब हम उभया अवतल लेंस लें। इस उभया अवतल लेंस यानी कि बाय कॉन्केव लेंस, इसके दोनों ही पृष्ठ कॉन्केव होंगे और जब इसको हम देखें तो यहाँ पर ये दो पृष्ठ हैं, तो ये इस पहले वाले पृष्ठ की त्रिज्या आर वन ये इस साइड होगी जो कि ऋणात्मक होगी, और दूसरे वाले पृष्ठ की त्रिज्या are to उस साइड होगी यानी कि ये धनात्मक होगी। इस कंडीशन में फॉर्मूला कैसे लिखा जाएगा? One upon F equal to mu minus one bracket के अंदर minus one upon R one minus one upon R two. अब ये माइनस माइनस दोनों पदों से यदि कॉमन ले लेते हैं तो ये फॉर्मूला बन जाएगा one upon F equal to minus bracket के अंदर म्यू माइनस वन, फिर ब्रैकेट के अंदर हमको मिलेगा one upon R one plus one upon R two, minus हमने कॉमन ले लिया था। अब ये दोनों लेंस के लिए फॉर्मूला यदि हम देखें तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि one upon R one plus one upon R two है, यानी कि वक्रता त्रिज्या का मान अधिक होने पर फोकस दूरी का मान भी अधिक होगा और वक्रता त्रिज्या का मान कम होने पर फोकस दूरी का मान भी कम होगा। यदि हम पतला लेंस लेते हैं तो पतले लेंस के लिए आर वन और are to दोनों वक्रताओं त्रिज्याओं का मान अधिक होता है, क्योंकि अगर लेंस पतला होगा तो उसका कर्वेचर यदि हम देखें, उससे हम यदि कोई गोले का निर्माण करना चाहे तो बहुत बड़ा गोला बनेगा और बड़ा गोला बनेगा तो उसकी त्रिज्या भी अधिक होगी, तो पतले लेंस की त्रिज्या अधिक होती है। और यदि हम मोटा लेंस देखें तो मोटे लेंस की त्रिज्या कम होती है। तो यदि हम सेम पदार्थ का सेम लेंस बना रहे हैं, चाहे अवतल या उत्तल, और एक लेंस पतला लिया और एक लेंस मोटा लिया, तो जो पतला लेंस होगा उसकी फोकस दूरी अधिक होगी और जो मोटा लेंस का निर्माण होगा उस मोटे लेंस की फोकस दूरी कम होगी। अब इसी में हम कुछ विशेष स्थिति देखें, जैसे कि उभय उत्तल लेंस के लिए हम यदि लें जहाँ पर दोनों ही वक्रीय पृष्ठों की त्रिज्या बराबर हो, यानी कि आर वन बराबर are to बराबर आर हो। अभी हमने उभय उत्तल लेंस के लिए जो फॉर्मूला देखा उसके अनुसार one upon F equal to mu minus one bracket के अंदर one upon R one plus one upon R two था। अब यहाँ पे आर वन और are to को आर के बराबर रख देते हैं तो हमें फॉर्मूला मिलेगा one upon F equal to mu minus one, one upon R plus one upon R. और इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा टू अपॉन are. तो फाइनली जो फॉर्मूला होगा वो one upon F equal to mu minus one two upon R.
यदि हम F का मान देखें तो F बराबर होगा R upon two mu minus one और हम जानते हैं कांच का अपवर्तनांक 1.5 होता है, तो यहाँ पर हम लोग म्यू बराबर 1.5 लिखें तो F बराबर हो जाएगा R upon two bracket के अंदर 1.5 माइनस वन और इसको सॉल्व करें हम तो ये हो जाएगा R upon two into point five और सॉल्व करने पर हमें यहाँ पर मिलेगा F बराबर R। मतलब उभय उत्तल लेंस जिसके दोनों ही वक्रीय पृष्ठों की त्रिज्या समान हो, उसकी फोकस दूरी उसकी त्रिज्या के बराबर होती है। इसी प्रकार यदि हम उभय अवतल लेंस लें, उसके भी दोनों पृष्ठों की त्रिज्या बराबर लें, तो सॉल्व करने पर हमको वही मान मिलेगा, क्योंकि फॉर्मूला तो वही था, बस साइन यहाँ पर माइनस का आ जाएगा, क्योंकि जो फॉर्मूला हमने लिया था वो है one upon F equal to minus mu minus one, one upon R one plus one upon R two. तो यहाँ पूरा हल सेम वैसे ही होगा, आर वन और are to के स्थान पर हम आर रखेंगे तो सॉल्व करने पर हमें F equal to minus R मिलेगा। वैसे भी हम जानते हैं उत्तल लेंस की फोकस दूरी धनात्मक होती है और अवतल लेंस की फोकस दूरी ऋणात्मक। तो यहाँ पर आ, उत्तल लेंस के लिए F बराबर आर मिल रहा था और अवतल लेंस के लिए हमको F बराबर माइनस are मिल रहा है। मतलब इस बाई कॉन्वेक्स और बाई कॉन्केव लेंस के लिए यदि दोनों वक्रीय पृष्ठों की त्रिज्या समान होती है, उस कंडीशन में उनकी फोकस दूरी उसके त्रिज्या के बराबर होती है। अब यदि हम समतला उत्तल लेंस या समतला अवतल लेंस लें, मतलब जिसका एक पृष्ठ समतल हो और दूसरा पृष्ठ उत्तल या अवतल हो, उस कंडीशन में फॉर्मूला कैसे बनेगा? हम जानते हैं कि समतला उत्तल लेंस में एक पृष्ठ समतल होता है, तो जो समतल पृष्ठ है उसकी त्रिज्या अनंत होगी और जो दूसरा पृष्ठ है उसकी त्रिज्या हम लोग माना आर ले रहे हैं। तो यदि समतला उत्तल होगा तो यहाँ पे पहला पृष्ठ समतल होगा तो आर वन बराबर इन्फिनिटी लिखेंगे और are to बराबर ये दूसरा पृष्ठ are to है तो इसकी त्रिज्या इस साइड होगी तो इसको माइनस are हम लिखेंगे। यहाँ पर चिन्ह परिपाटी का हमने इस्तेमाल किया है। हमने पहला पृष्ठ समतल लिया था और दूसरा पृष्ठ उत्तल लिया। यदि हम पहला पृष्ठ उत्तल लेंगे दूसरा पृष्ठ समतल लेंगे तो भी हमको डेरिवेशन यही प्राप्त होगा। तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि हमने पहला पृष्ठ और क्या लिया दूसरा क्या लिया है, ठीक है। बस उसमें से एक पृष्ठ समतल होना चाहिए और दूसरा पृष्ठ उत्तल होना चाहिए। उस कंडीशन में यहाँ पे फॉर्मूला बन जाएगा one upon F equal to mu minus one, bracket के अंदर one upon infinity minus one upon minus R. अब वन अपॉन इन्फिनिटी हो जाता है जीरो और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएंगे, तो यहाँ पर बनेगा one upon F equal to mu minus one, one upon R.
अब यहाँ पर हम F का मान निकालेंगे तो F बराबर होगा R upon mu minus one. अब म्यू का मान हम 1.5 लिख देते हैं और ये इसको सॉल्व करने पर F बराबर R upon point five मिलेगा और इसको सॉल्व किए तो F बराबर होगा टू आर. यानी कि समतला उत्तल लेंस यदि हम लेते हैं तो उसकी फोकस दूरी उसकी त्रिज्या की दुगनी होती है। इसी प्रकार यदि हम समतला अवतल लेंस लें, इसका एक पृष्ठ समतल है, दूसरा पृष्ठ अवतल है, तो ये जो समतल पृष्ठ है उसकी त्रिज्या तो अनंत होगी और जो अवतल पृष्ठ है उसकी त्रिज्या उस साइड होगी, यानी कि उसको हम धनात्मक आर लेंगे। अगर ये पृष्ठ रिवर्स भी होते, पहला पृष्ठ अवतल दूसरा पृष्ठ समतल होता, तो भी उसका रिजल्ट यही मिलता जो अभी हमको मिलने वाला है, इससे फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। तो one upon F equal to हो जाएगा mu minus one, one upon infinity minus one upon R, और वन अपॉन एफ बराबर मिलेगा mu minus one upon minus R, या वन अपॉन इन्फिनिटी बराबर जीरो हो जाएगा, तो ये माइनस साइन के साथ मिलेगा। तो एफ बराबर हो जाएगा minus R upon mu minus one, या म्यू का मान 1.5 रखेंगे और सॉल्व करेंगे, सेम वैसे ही सॉल्व करें जैसे समतला उत्तल के लिए किए थे। तो यहाँ पर भी F बराबर मिलेगा माइनस टू आर, यानी कि समतला अवतल लेंस लें चाहे समतला उत्तल लेंस लें, दोनों ही कंडीशन में अगर, अ, वक्रता त्रिज्या एक पृष्ठ की आर है, एक तो अनंत होगा, तो उसकी फोकस दूरी उसकी वक्रता त्रिज्या की दुगनी होगी।
हाँ अब अब लगाना। हम्म, बस। ठीक है, हो गया।
रुकिए रुकिए।